तो hello dear students and friends, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं RCF graduate technician and trade apprentice 2023 recruitment के बारे में। तो इस वीडियो में आपको बताएंगे कि अलग अलग प्रकार के रिगार्डिंग यहाँ पे विभिन्न डिग्रियों की रिगार्डिंग वैकेंसी को निकाला गया है। तो कौन से लोग यहाँ पे एलिजिबल होंगे, स्टेट आपकी एज लिमिट क्या होंगे, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है। बिल्कुल यहाँ पे कोई एग्जामिनेशन नहीं होने वाला है, मेरिट बेस्ड ही होगा, लेकिन मेरिट कैसे बनाया जाएगा सभी तमाम जानकारी यहाँ पे आपको देंगे। सैलरी कितनी मिलेगी, सिलेक्शन कैसे होगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में, जानते हैं इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को। यहाँ पे आपको सबसे पहले बता दें, आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म होगा वो आपका चौबीस दस दो हज़ार तेईस से लेकर आपके सात ग्यारह दो हज़ार तेईस तक फॉर्म को भरा जाएगा। एग्जामिनेशन डेट कोई नहीं रखा गया है। एडमिट कार्ड एग्जामिनेशन डेट क्या मतलब आपके जो मेरिट लिस्ट होंगे वो कब आएंगे और एग्जामिनेशन डेट के जो एडमिट कार्ड कह सकते हैं, सिंपल आपका जो मेरिट लिस्ट है वो कब आएगा, उसके लिए आप Telegram Channel से जुड़ सकते हैं। लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में defence tutor जॉब अपडेट या फिर ऑफिशियल के नाम से चैनल है, आप उससे जाकर जुड़ जाइएगा ताकि आपको सारे अपडेट्स वहाँ पर मिलते रहते हैं। आगे बढ़ते बात करते हैं फ़ी के बारे में। तो कोई भी कैटेगरी में आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, कोई भी फीस यहाँ पे नहीं लगने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं एज लिमिट। आपका एज लिमिट जो है वो एक चार दो हज़ार तेईस से काउंट किया जाएगा। मिनिमम एज अठारह, मैक्सिमम एज पच्चीस साल का होना चाहिए। टोटल चार सौ आठ पोस्ट पर वैकेंसी को निकाला गया है। अब कुछ स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर ये सभी डिटेल्स हमें पढ़ने आता है, ठीक है, हमको पता है पढ़ने आता है, लेकिन अगर हम ये डिटेल्स आपको इसमें नहीं देंगे तो आप ही नीचे कमेंट में लिख दीजिएगा सर पोस्ट कितना था ये बताइए नहीं, एज लिमिट क्या रहेगा हमारा। तो ये सभी एक बार में हम आपको बता देते हैं ताकि आपको ये सभी लिखने की जरूरत नहीं पड़े। वीडियोज़ देखें तो आपको सभी बेसिक चीज़ जो है वो आपको क्लियर हो सके, ठीक है। चलिए यहाँ पे बात करते हैं, ये जो पोस्ट का नेम है, एक ग्रेजुएट अप्रेंटिस है, दूसरा टेक्नीशियन अप्रेंटिस है और तीसरा जो है ट्रेड अप्रेंटिस है। ग्रेजुएट अप्रेंटिस में आपका सिंपल अकाउंट्स एग्जीक्यूटिव होना चाहिए, यानी बैचलर डिग्री इन कॉमर्स मांगा गया है, ठीक है। और अदर पोस्ट के लिए bachelor degree in any stream, यानी किसी भी स्ट्रीम में, कहने का मतलब आपको सिंपल बैचलर डिग्री होना चाहिए, क्योंकि अलग अलग स्ट्रीम है, आपको हम बताएंगे आगे। नेक्स्ट है टेक्नीशियन अप्रेंटिस में थ्री ईयर का इंजीनियरिंग डिप्लोमा मांगा गया है, किस किस में, chemical, civil, computer, electrical instrumentation, mechanical engineering में। नेक्स्ट आपका ट्रेड अप्रेंटिस में एक सौ छत्तीस वैकेंसी है, इसमें दस टेन प्लस टू आपका पास होना चाहिए और बी एस सी डिग्री आपके पास होना चाहिए और ट्रेड वाइज एलिजिबिलिटी जो क्राइटेरिया रखा गया है उसे भी फुलफिल होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि जारी किया गया है। यहाँ पे समझते चलिएगा, एक एक चीज़ को आपको एकदम आसानी से समझा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा सबसे पहले ये टेबल ए है, इसमें आपको ग्रेजुएट अप्रेंटिस के बारे में बताया गया है। यहाँ पे तीन प्रकार के हैं, जैसे कि अकाउंट एग्जीक्यूटिव, सेक्रेटेरियल और असिस्टेंट रिक्रूटमेंट एग्जीक्यूटिव, ठीक है। पहले के लिए बी ए बी कॉम मांगा गया है, ठीक है, B A B B A और ग्रेजुएशन विथ इकोनॉमिक्स होना चाहिए और बी कॉम होना चाहिए। नेक्स्ट है जो सेक्रेटेरियल असिस्टेंट है, इसके रिगार्डिंग कोई भी ग्रेजुएट पास होना चाहिए और बेसिक इंग्लिश नॉलेज होना चाहिए। नेक्स्ट है फिर एच आर के रिगार्डिंग एनी ग्रेजुएट, इसमें भी मांगा गया है और इंग्लिश का नॉलेज होना चाहिए। एज लिमिट देख सकते हैं यहाँ पे मिनिमम मैक्सिमम और ट्रेनिंग का कह सकते हैं ड्यूरेशन भी देख सकते हैं, यानी बारह मंथ यानी एक साल का ट्रेनिंग होगा और कह सकते हैं कि पोस्ट वाइज है वो यहाँ पे आप वो भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट जो वैकेंसी है वो आपका सॉरी नेक्स्ट वैकेंसी जो है वो टेक्नीशियन अप्रेंटिस के रिगार्डिंग है अलग अलग ट्रेड में। जैसे कि पहला ट्रेड जो आपका यहाँ पे दिख रहा होगा ये केमिकल है, civil, computer, electrical, diploma instrumentation और मैकेनिकल। इसमें सिविल, सॉरी इसमें सिंपल डिप्लोमा मांगा गया है। जो भी आपका ट्रेड रहेगा उसमें आपको डिप्लोमा क्वालिफाई होना चाहिए, डिप्लोमा का थ्री ईयर का डिग्री होना चाहिए। नेक्स्ट एज लिमिट देख सकते हैं, यहाँ पे बारह मंथ का ट्रेनिंग रखा गया है और नंबर ऑफ वैकेंसी को भी चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका है तीसरा जो वैकेंसी हो जाता है वो आपका ट्रेड अप्रेंटिस है, जिसके रिगार्डिंग अटेंडेंट ऑपरेटर का है। इसमें आपको BSc with physics, chemistry, mathematics और बायोलॉजी होना चाहिए और यहाँ से अपने पोस्ट वाइज ड्यूरेशन भी देख सकते हैं। नेक्स्ट है इसमें बॉयलर अटेंडेंट और इलेक्ट्रीशियन। बॉयलर अटेंडेंट का क्या है, क्लास टेंथ पास होना चाहिए और मैथमेटिक्स और साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए टेन प्लस टू स्ट्रीम में, यानी दसवां में आपको दसवां पास होना चाहिए और ट्वेल्थ में आपको साइंस और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट होना चाहिए। और नेक्स्ट इसके रिगार्डिंग यहाँ से सभी कुछ चेक कर सकते हैं। इलेक्ट्रीशियन में भी टेंथ पास होना चाहिए, साइंस और मैथमेटिक्स ट्वेल्थ में होना चाहिए। हॉर्टिकल्चर में टेंथ पास होना चाहिए और सिंपली आपका ट्वेल्थ भी पास होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम में। इंस्ट्रूमेंटेशन मैकेनिक में बीएससी पास होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री में, लेबोरेटरी असिस्टेंट में भी बीएससी पास होना चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स में और बायोलॉजी ओनली, ठीक है। नेक्स्ट टाइम मेडिकल लेबोरेटरी में इसमें आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए और ट्वेल्थ में आपका फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होना कंपलसरी रखा गया है। ये सभी क्या आपके ट्वेल्व मंथ का, ये फिफ्टीन मंथ का एक ये है और यहाँ पे चौबीस मंथ के दो रखे गए हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका बात करते हैं कि सिलेक्शन कैसे होगा। यहाँ पे सिलेक्शन होगा आपका मेरिट बेस्ड होगा, ठीक है। Merit will be drawn in order of percentage criteria और एप्लीकेबल रिजर्वेशन, ठीक है। जो आपका परसेंटेज क्राइटेरिया है, सी जी पी ए है और सी पी आई जो है आपके, और या फिर अदर किसी प्रकार के ग्रेड है उसके रिगार्डिंग आपके जो परसेंटेज मार्क्स होगा उसके इक्विवेलेंट। जैसे मान लेते हैं आपने अगर सी बी एस ई का एग्जाम दिया होगा तो सी बी एस ई के टेंथ में किसी स्टूडेंट्स को 9.8 परसेंटेज है, अगर उसका जो percent percentage sorry 9.8 C G P है, अगर उसको हम परसेंट में कन्वर्ट करते हैं तो उसका जो पॉइंट होता है वो 9.5 को हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि ये इसका कन्वर्जन का होता है और इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो 93.1 परसेंट आता है, ठीक है। तो उसी प्रकार से जिस भी आप ट्रेड में जिस भी तरीके से आपने एग्जामिनेशन दिया है, यदि उसमें कोई किसी प्रकार का कोई ग्रेड होगा तो उस ग्रेड को परसेंटेज में कन्वर्ट करने का उस पार्टिकुलर इंस्टीट्यूशन द्वारा, उस पार्टिकुलर बडी बडी के द्वारा आपको वहाँ बताया गया होगा कि इस पार्टिकुलर सी जी पी ए को या फिर या फिर जिस प्रकार का ग्रेड हो उसे हम कैसे परसेंटेज में कन्वर्ट करते हैं, वो आपको उस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी या फिर पर्टिकुलर जो इंस्टीट्यूशन होंगे आपके वो आपको बता देते हैं, ठीक है, या फिर आप पता कर सकते हैं, ठीक है। तो उसे कन्वर्ट करके जो आपका इक्विवेलेंट परसेंटेज निकलेगा उस परसेंटेज के बेसिस पे क्या होगा, आपका सिलेक्शन होगा। पोस्ट का ट्रेनिंग जो होगा कहाँ कहाँ होगा, ट्रॉम्बे, मुंबई, अंथाल, फिर रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में आपका यहाँ पे क्या है ट्रेनिंग आपके होंगे जो भी दिए गए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे एक एक प्रकार के प्रेफरेंस है, यहाँ पे आपको बता दें कि जो भी स्टूडेंट्स जो होंगे पचास किलोमीटर के अंदर के रेंज होंगे होंगे, ठीक है। ये जो ट्रेनिंग का जो कह सकते हैं कि ये जो जगह दिया जा रहा है इसके पचास किलोमीटर के अंदर के रेंज के जो स्टूडेंट्स होंगे उनको प्रेफरेंस दिया जाएगा, यानी उनको जल्दी होने के चांसेस है, उनको ज़्यादा महत्व दिए जाएंगे। सैलरी की बात करेंगे तो सैलरी में आपका क्या होगा, तीन प्रकार के ट्रेड है। पहले वाले ट्रेड के लिए टेक्नीशियन ट्रेड था उसमें सात हज़ार का सैलरी मिलेगा। नेक्स्ट के लिए एक आठ हज़ार का है, ग्रेजुएट अप्रेंटिस वाले के लिए नौ हज़ार का है, ठीक है। तो ये क्या है आपके कह सकते हैं कि स्टाइपेंड मिलेगा। स्टाइपेंड के अलावा आपको कोई किसी प्रकार का अलाउंस या फिर बेनिफिट नहीं दिए जाएंगे, आपको मेडिकल फैसिलिटी यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो ये क्या है इसके रिगार्डिंग आपका तमाम जानकारी है जो कि हमने यहाँ पे दिया है। और इसके फ़ायदा ये भी है कि इसमें अगर आप ट्रेनिंग करते हैं तो फिर दोबारा जब भी, भी RCF में वैकेंसी निकलता है तो आपको प्रेफरेंस ज़्यादा दिया जाएगा, ठीक है। सिंपल सा यहाँ पे ये बातें होती है। तो आपको सभी को समझ में आया होगा। फिर भी किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो हमसे आप कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। तो रखते हैं इस वीडियो को यहीं पे, सभी लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.